जय माता दी मित्रों, जिस प्रश्न का उत्तर के लिए आप हमारे चैनल पे आए हैं उस प्रश्न का उत्तर आज के अध्ययन के दौरान इस प्राचीन पुस्तक में मुझे लिखित मिली है। तो चलिए सीधे पुस्तक में लिखित जानकारी मैं आप सभी को बताता हूं, क्योंकि मेरी कही गई बातों को लोग गलत साबित कर सकते हैं, लेकिन शास्त्रों में लिखित बातों को कोई गलत साबित नहीं कर सकता। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए इसमें लिखित है, जो अपने कंठ में बत्तीस, मस्तक पर चालीस, दोनों कानों में छः छः, दोनों हाथों में बारह बारह, दोनों भुजाओं में सोलह सोलह, शिखा में एक तथा वक्ष स्थल पर एक सौ आठ रुद्राक्षों को धारण करता है, वह स्वयं भगवान नीलकंठ समझा जाता है। तो देखिए ये बात मैं अपनी तरफ से नहीं कर रहा हूँ, ये बात इस प्राचीन पुस्तक में एकदम साफ अक्षरों में लिखित है जो मैं आपसे बता रहा हूँ। यानी जो अपने कंठ में बत्तीस, यानी कंठ यानी यहाँ गले में बत्तीस धारण करता है, और मस्तक पर चालीस यानी मस्तक पर चालीस, दोनों हाथों में बारह बारह यानी इसमें बारह इसमें बारह, दोनों भुजाओं में सोलह सोलह यानी सोलह इसमें और सोलह इसमें, शिखा में एक यानी शिखा जो होती है यहाँ उसमें एक, तथा वक्ष स्थल पर एक सौ आठ यानी वक्ष स्थल यानी मान लीजिए वक्ष स्थल हो गया, इसमें एक सौ आठ रुद्राक्षों को धारण करता है, वह स्वयं भगवान नीलकंठ समझा जाता है। ये बात एकदम साफ स्पष्ट शब्दों में इसमें लिखित है, तो इसमें जरा भी संदेह नहीं है। रुद्राक्ष अपने आप में ही बहुत शक्तिशाली माना जाता है और उसमें बहुत सारी शक्तियां विराजमान होती हैं और साक्षात शंकर उसमें विराजमान होते हैं। तो इसी के लिए आप कोशिश करें कि रुद्राक्ष माला धारण करें। और एक बात मैं आप सभी को बता देता हूं कि इस पुस्तक में ये भी बात लिखित है कि जो रुद्राक्ष धारण करता है वह मांस, मदिरा, लहसुन, प्याज इत्यादि का सेवन कदापि न करे। जो ये बात कहते हैं कि नहीं रुद्राक्ष धारण करने के पश्चात आप खा सकते हैं, इसमें कोई बराव नहीं है, वो अघोर तंत्र से वो अघोरी हैं, वो मांस मछली उसमें चल सकती है, तो ऐसा नहीं है। ये सब बातें गलत हैं। जो ये कह रहा है वो गलत बोल रहा है आपसे। जो शास्त्र बोलता है मैं उसे आपको बताता हूँ, जो बातें लिखित हैं। तो मांस मछली या तक कि लहसुन प्याज भी वर्जित माना गया है जो रुद्राक्ष धारण करता है। तो आप आज से जो है ये बात ध्यान में रखिएगा कि जो रुद्राक्ष पहने हैं वो इस नियम को जरूर अपनाइएगा। अगर वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा और एक लाइक बटन जरूर दबाइएगा। जय माता दी।